डियर लर्नर्स, तो क्या आप लोग जानते हैं कि CMA Foundation का रिजल्ट कैसा आता है? तो बेटा रिजल्ट कुछ इस तरीके का आता है कि 75% कैंडिडेट्स तो पास हो जाते हैं out of the total candidates those who have appeared in CMA Foundation exams, लेकिन जो 25% कैंडिडेट्स हैं वो फेल हो जाते हैं। अब क्या आप जानना चाहते हैं कि ऐसी मिस्टेक्स वो क्या करते हैं बच्चे जो फेल हो जाते हैं, जो CMA Foundation को क्लियर नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और ये मिस्टेक्स क्यों जानना जरूरी है? वो इसलिए जानना जरूरी है ताकि आप लोग भी ऐसी मिस्टेक्स ना करें जो आपको एक रॉन्ग डायरेक्शन में ले जा सकता है और आपकी प्रिपरेशन इतनी खराब करा सकता है कि अल्टीमेटली फेल होने की पोजीशन पे ही आप आ जाएं। मैं यहाँ पर डरा नहीं रही हूँ, रादर मैं ये वीडियो इसलिए बना रही हूँ ताकि आपको पता लग सके कि आपको क्या प्रिकॉशंस लेने हैं while preparation of CMA Foundation exams. चलिए बात करते हैं आज mistakes to avoid in CMA. CMA के अगर आप स्टूडेंट्स हैं, CMA Foundation के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो कौन सी मिस्टेक्स आपको अवॉइड करनी है। जय Shri Shyam everyone, this is your educator Sakshi Dua welcomes you to CMA Foundation Grooming Education. तो आइए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम बात करेंगे mistakes to avoid in CMA Foundation. देखिए, first, no proper time table. अभी भी बहुत से बच्चे होंगे जो सोच रहे होंगे लास्ट के एक महीने में पढ़ लेंगे, लास्ट के 15 डेज में पढ़ लेंगे। तो बेटा इतना आसान मत समझना CMA Foundation के सिलेबस को। इतना भी इजी नहीं है CMA Foundation का सिलेबस कि आप लास्ट के 15 डेज करके अच्छा स्कोर कर पाओ या आप पास हो जाओ लास्ट के 15 डेज करके, ठीक है। तो बेटा मैं यही कहूंगी कि एक प्रॉपर टाइम टेबल बना लीजिए, क्योंकि बहुत से बच्चे गलती ही ये करते हैं कि उनके पास कोई प्रॉपर टाइम टेबल ही नहीं है। उन्हें यही नहीं पता कि उन्हें कितने आवर्स डेली डिवोट करने हैं स्टडीज के लिए ताकि वो CMA Foundation को क्रैक कर जाए। तो यहाँ पर बेटा हमें ध्यान देना है कि हमारे पास एक प्रॉपर टाइम टेबल होना चाहिए। जब हम प्रॉपर टाइम टेबल बनाते हैं ना, तो हम ढंग से देखते हैं कि कौन से सब्जेक्ट्स पे हमें कितना ध्यान देना है। तो ऐसी चीजों से प्रॉब्लम नहीं होती कि एक सब्जेक्ट तो आपने बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लिया, बाकी के तीन सब्जेक्ट्स रह गए, या दो सब्जेक्ट्स तो आपने बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लिए लेकिन बाकी के दो सब्जेक्ट्स ठीक से प्रिपेयर नहीं कर पाए। तो जब भी हम टाइम टेबल बनाते हैं ना, तो हम प्रॉपर वेटेज देते हैं for study hours to every subject, जिससे कि हम बहुत अच्छे से सारे सब्जेक्ट्स को साइमल्टेनियसली लेते हुए चलते हैं और सबकी प्रिपरेशन हमारी अच्छे से हो जाती है।
ठीक है। दूसरी चीज हमें ये देखना है कि जब टाइम टेबल होता है बेटा तो हमारी कंसिस्टेंसी बनी रहती है, है ना। हम डेली बैठते हैं स्टडीज के लिए क्योंकि हमने टाइम टेबल बना रखा है, हमें वो फॉलो करना है। लेकिन जिन बच्चों के पास टाइम टेबल नहीं होता है तो वो क्या करते हैं, एक दिन तो बैठे पढ़ने के लिए, बाकी के तीन दिन स्किप कर दिए, फिर दो दिन बैठे पढ़ने के लिए, बाकी के टेन डेज स्किप कर दिए। तो उनकी बेटा कंसिस्टेंसी ही नहीं आ पाती है। और कंसिस्टेंसी बहुत ज्यादा जरूरी है अगर आपको बढ़िया स्कोर करना है। अच्छा, तो यहाँ पर अब आपको पता लग गया होगा कि टाइम टेबल बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो मेरी वीडियो देखने के बाद ही बेटा टाइम टेबल जरूर बनाना है, ठीक है। दूसरी चीज हमें क्या ध्यान रखना है, देखिए प्रॉपर टाइम टेबल आप बना लीजिए, फिर उसको फॉलो भी करना है। बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं टाइम टेबल तो बन गया लेकिन उसका इम्प्लीमेंटेशन स्टार्ट नहीं हुआ। प्लीज आप उस टाइम टेबल को बनाएं और फॉलो करें अगर आप अच्छा स्कोर करना चाहते हैं अपने एग्जाम्स में, ठीक है। सो फॉलो करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपने टाइम टेबल बनाया, फॉलो नहीं किया, तो वो टाइम टेबल बनाना भी वेस्ट हो गया। तो अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छा स्कोर कर पाए तो टाइम टेबल बनाना भी है, दूसरा उसे फॉलो भी करना है। Next mistake, social media. देखिए बेटा, हम जब भी स्टडीज करते हैं ना तो हम क्या करते हैं, बीच बीच में इंस्टाग्राम खोल लिया, रील्स देख ली, यूट्यूब चला लिया, कोई ना कोई वीडियो देख ली, राइट। ठीक है, अगर आपका मन करता है स्टडीज के टाइम पे कि मैं थोड़ा मोबाइल भी उठा लूं, इंस्टाग्राम चला लूं या यूट्यूब चला लूं, तो मेक श्योर कि आप सीएमए कम्युनिटी से रिलेटेड जो भी यूट्यूब चैनल्स हैं, जो भी इंस्टाग्राम अकाउंट्स हैं, आप उनको फॉलो करें, क्योंकि आपको फिर सीएमए से रिलेटेड ही मटेरियल मिलेगा जो आपके लिए यूजफुल रहेगा, राइट। तो मेक श्योर आप सोशल मीडिया यूज कर रहे हैं तो आप वो यूज करें सीएमए के लिए ही, दूसरे फील्ड्स में ना जाएं, ठीक है। तो ये चीज हमें ध्यान देनी है कि हम जिस फील्ड से रिलेटेड हैं हम उसी फील्ड से रिलेटेड यूट्यूब वीडियोस, उसी फील्ड से रिलेटेड इंस्टाग्राम रील्स वगैरह चेकआउट करें। Next, study material ICMAI do not consider. देखिए बेटा, बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो बहुत सारे स्टडी मटेरियल से पढ़ लेंगे, ठीक है, बहुत सारे सोर्सेज से पढ़ लेंगे, लेकिन जो आईसीएमएआई ने स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया है उसको नहीं इंपॉर्टेंस देंगे। तो ये चीज बहुत ज्यादा गलत है। आपको जो स्टडी मटेरियल दे रखा है आईसीएमएआई ने, उसे अच्छे से कंसीडर करना है, ठीक है। क्यों कंसीडर करना है? राउंड ऑफ 80% टू 90% पेपर आपका ठीक है, आईसीएमएआई के स्टडी मटेरियल के बैक एक्सरसाइज के जो क्वेश्चंस है उन्हीं से आता है। तो सोचिए कितना इंपॉर्टेंट है ये स्टडी मटेरियल, तो इसको हमें इग्नोर नहीं करना। स्टडी मटेरियल जो आईसीएमएआई का है उसे अच्छे से आपको गो थ्रू करते हुए जाना है। ठीक है, आपको एक्स्ट्रा पढ़ना है आप एक्स्ट्रा पढ़िए, लेकिन इसको नहीं छोड़ना है आपको। आईसीएमएआई का स्टडी मटेरियल जरूर अच्छे से कंसीडर करते हुए जाना है। नेक्स्ट बेटा, नो रिवीजन। बहुत से बच्चे होते हैं बस एक बार कर लिया सारा कुछ और ठीक है पेपर में ही डायरेक्ट बैठ जाएंगे। ऐसा नहीं होता बेटा, रिवीजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि रिवीजन करने से हमने जो भी चीजें करी है ना, लर्न वगैरह करी है, वो हमारे माइंड में रिटेन रहती है। अदरवाइज हम उन चीजों को भूल जाते हैं। हमारा कॉन्फिडेंस लेवल भी तभी डेवलप होता है जब हम रिवीजन करते हैं। तो रिवीजन जरूर होनी चाहिए एटलीस्ट थ्री टाइम्स। तो रिवीजन आप करिए उन चीजों की जो आप पढ़ रहे हैं। ठीक है, मैं तो ये कहूंगी डेली बेसिस पे आप रिवीजन करिए। डेली बेसिस पे कैसे कि आपने जो भी कंटेंट आप पढ़ रहे हैं जिस भी दिन, उसी दिन आप एक रिवीजन भी उसे दे दो जरूर, राइट। तो रिवीजन बहुत ही जरूरी है, रिवीजन को स्किप नहीं करना है। नेक्स्ट बेटा, नो शॉर्ट नोट्स। देखिए हम बड़े-बड़े नोट्स तो बना लेते हैं लेकिन शॉर्ट नोट्स नहीं बनाते, और एंड में क्या होता है, पेपर के टाइम पे हमें क्विक रिवीजन करने के लिए शॉर्ट नोट्स ही चाहिए होते हैं। उस टाइम पे हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि बड़े-बड़े नोट्स को हम गो थ्रू करें। तो मेक श्योर कि आप जो भी चैप्टर कर रहे हैं साइड बाय साइड आप उसके शॉर्ट नोट्स बनाते हुए चलें, ताकि वो आपकी हेल्प करें क्विक रिवीजन के लिए जब आपका एग्जाम क्या हो, नियर हो। Next, do not mark important topics. कई बार हमारी टीचर्स हमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताती हैं लेकिन हम मार्क ही नहीं करते। बेटा आप बाद में भूल जाओगे कि क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं एक पर्टिकुलर चैप्टर के। तो मेक श्योर कि आप साइड बाय साइड हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो भी आपको आपकी टीचर बता रही है आप उसे मार्क करते हुए चलें और उन पे स्पेशल फोकस करें जब भी आप उसकी प्रिपरेशन करेंगे उस पर्टिकुलर चैप्टर की। ठीक है, next, do not study from various teachers. बहुत से बच्चे होते हैं बहुत सारे टीचर से सेम सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, तो बेटा ऐसे अगर आप करोगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। क्यों? क्योंकि हर एक टीचर की अपनी अलग-अलग टेक्निक्स होती हैं पढ़ाने की, अलग-अलग टीचिंग मेथड्स होते हैं। तो हमें ऐसा नहीं करना कि एक सब्जेक्ट के लिए बहुत सारे टीचर्स रेफर करने हैं, आप एक सब्जेक्ट के लिए एक टीचर रेफर करें। ठीक है, तो ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, आपको पता हो एक ही टीचर को मुझे फॉलो करना है। तो ये थी गाइज मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग कुछ मिस्टेक्स जो आप कर सकते हैं, ठीक है, जिससे आपका रिजल्ट सीएमए का बिगड़ सकता है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि कौन सी प्रिकॉशंस आपको लेनी है while doing the preparation of CMA foundation exams. अगर इसके अलावा भी आप कोई मिस्टेक करते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तो यहाँ पर गाइस सेशन को एंड करती हूँ, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट सेशन में। Till then bye bye, take care, जय श्री श्याम।